नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ हैं और अच्छे से अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं। दोस्तों, कल ही की एक बात है कि 50 साल उम्र के एक जेंटलमैन हमारे क्लिनिक पर आए, चेकअप के लिए आए थे। उनका कहना ऐसा था कि डॉक्टर साहब, मुझे हाल ही दो तीन महीने से चक्कर का प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे मैं सो रहा हूँ, सोकर उठ रहा हूँ, वैसे मेरे का गोल गोल घूम रहा है, चक्कर जैसा आ रहा है। मैं चलता हूँ तो भी ऐसे लगता है कि मेरा पाँव फिसल जाएगा या फिर आ, मेरा बैलेंस चला जाएगा, मैं गिर जाऊँगा, ऐसी फीलिंग आ रही है। उसी के साथ डॉक्टर साहब मेरे को एसिडिटी की प्रॉब्लम भी हो रही है। जैसे भी मैं कुछ खाता हूँ तो पेट में जलन होती है और जो पेशाब हो रहा है मेरे को उसमें भी थोड़ी थोड़ी जलन हो रही है। तो एक दो तीन महीने से डॉक्टर साहब ये मेरे को प्रॉब्लम हो रही है। सब मैंने चेकअप कराया है, मैं डायबिटिक पेशेंट हूँ और जैसे कि मेरे को ये प्रॉब्लम होने लगी तो मैं मेरे फैमिली डॉक्टर के पास गया, उन्होंने मेरा डायबिटीज़ चेक किया, ब्लड प्रेशर चेक किया, कोलेस्ट्रॉल वगैरह चेक किया, सब ठीक है। और उसके बाद उन्होंने कुछ दवाइयाँ मुझे लिख कर दी चक्कर के लिए। वो दवाई जब तक मैंने ली, पाँच छः दिन मैंने दवाई ली तो मुझे आराम लगा, लेकिन जैसे ही दवाई बंद हो गई वैसे मेरे को वापस तकलीफ़ होने लगी। अभी इसके लिए मैं आपके पास आया हूँ कि ये जो चक्कर मेरे को आ रही है इसका कुछ आयुर्वेदिक उपाय या फिर उपचार है क्या? दोस्तों, जब भी कोई पेशेंट आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास आता है तो आयुर्वेदिक डॉक्टर उसका कारण ढूंढते हैं। जैसे भी कोई भी कंप्लेंट है उसका कारण ढूंढते हैं कि ये प्रॉब्लम क्यों हो रहा है। उसके हिसाब से हम लोग पेशेंट की जो डाइट है, आहार है, उसके ऊपर ध्यान देते हैं, क्या पेशेंट खा रहा है और उसकी लाइफस्टाइल कैसी है उसे हम पूछते हैं। उसके हिसाब से हम लोग क्वेश्चंस पूछते हैं। तो मैंने पहला क्वेश्चन उनको पूछा कि आप सुबह में कितने बजे उठते हैं और उठने के बाद आप क्या करते हैं? तो बहुत ही उत्साह से उन्होंने मुझे बताया कि डॉक्टर साहब मैं सुबह में बहुत जल्दी उठता हूँ, साढ़े पाँच छः बजे मैं उठ जाता हूँ और उठने के बाद मैं आधा कप गोमूत्र पीता हूँ। हमारे घर पर ही गाय है तो उसका मैं गोमूत्र पीता हूँ और फिर बाद में मॉर्निंग वॉक को जाता हूँ। मैंने बोला अरे वाह, ठीक है, आप गोमूत्र पी रही है, बहुत अच्छी बात है। और भी उन्होंने मुझे बताया कि ये डॉक्टर साहब ये जो गोमूत्र मैं पी रहा हूँ उससे मुझे बहुत ही फ़ायदा हुआ है। चार पाँच महीने से गए चार पाँच चार पाँच महीने से मैं ये गोमूत्र पी रहा हूँ। कुछ मेरे फ्रेंड थे, उन्होंने मुझे एडवाइस किया कि आप गोमूत्र पियो, उससे आपको फ़ायदा होगा। और ये गोमूत्र पीने से डॉक्टर साहब मेरा जो शुगर लेवल था वो काफ़ी कम हो गया, मेरा वज़न भी कम हो गया और पहले से मुझे बहुत ही फ्रेश लग रहा है। मैंने बोला अरे वाह, वेरी गुड। बाद में मैंने उनको क्वेश्चन किया कि ये गोमूत्र से आपको तो फ़ायदा हुआ, लेकिन फिर अभी आपको ये चक्कर क्यों आ रही है? वो बोले कि डॉक्टर साहब वही नहीं समझ में आ रहा है कि ये मुझे चक्कर क्यों आ रही है।
मैंने उनको बताया कि आप जो ये गोमूत्र पी रहे हैं, वो गोमूत्र पीने का टाइम जो है वो हमने आपने एक्सीड कर दिया है, आपने ज़्यादा टाइम तक गोमूत्र लिया है। जैसे कि आपको डायबिटीज़ था, शुगर थी और आपका वज़न भी थोड़ा था, थोड़ा ज़्यादा था, और उसके बाद आपने गोमूत्र पीना चालू किया तो उससे क्या हुआ कि आपके शरीर का जो कफ दोष है, मेद है, वो कम होने लगा। लेकिन आपने वो कफ और मेद कम होने के बाद भी गोमूत्र पीना चालू रखा, उसके वजह से आपके शरीर में पित्त दोष बढ़ा, उष्णता बढ़ गई और वायु बढ़ गया और उसके कारण आपको चक्कर आना चालू हो गया। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ये जो गोमूत्र आप पी रहे हैं उसे बंद करना चाहिए और कुछ दवाई मैं आपको देता हूँ, एक दस दिन की दवाई देता हूँ, वो दवाई आप लीजिए, आपको डेफिनेटली आराम आ जाएगा। तो दोस्तों ये जो आ, केस है वो आपके सामने रखने का आ, मेरा प्रयोजन ऐसा है कि आजकल मैं देखता हूँ कि काफ़ी सारे पेशेंट जो है वो व्हाट्सएप हुआ, फेसबुक हुआ, यूट्यूब हुआ, न्यूज़पेपर हुआ या फिर कोई भी रिलेटिव्स या फिर फ्रेंड्स, उनके कहने के मुताबिक कुछ ना कुछ प्रयोग अपने ऊपर करते हैं। देखिए दोस्तों, आजकल मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग गर्म पानी पीते हैं, कुछ लोग शहद पीते हैं, कुछ लोग नींबू पानी पीते हैं, करेले का जूस है, जामुन का जूस है, तो ऐसे अलग-अलग बहुत सारी चीज़ें हैं। कुछ कुछ लोग ये भी पीते हैं, अपना जो एलोवेरा जूस होता है उसको लेते हैं। तो मुझे आपको एक चीज़ बतानी है कि ये सब चीज़ें जो है ना, ये नॉर्मल डाइट में नहीं आती है। हमारा जो नॉर्मल डाइट होता है, दाल चावल सब्ज़ी रोटी, ये जो नॉर्मल डाइट है, फ्रूट्स है, इसमें ये नहीं आता है। ये आहारीय पदार्थ नहीं है, ये आयुर्वेद में भी औषधि के तौर पर इनको माना जाता है और इनकी लेने की विधि है। हर एक पेशेंट को, हर एक लोग, हर एक व्यक्ति को ये सूट नहीं होगा। हर एक की प्रकृति अलग होगी, उसका व्याधि अलग होगा, उसका डाइजेशन अलग होगा, उसका रहन सहन अलग होगा, वो जहाँ पे रहता है उसका प्रदेश अलग होगा, वहाँ का क्लाइमेट अलग होगा। तो ये सब चीज़ों को ध्यान में रखकर कौन सी भी दवाई आपको लेनी चाहिए। आप जब भी कौन सी दवाई लेते हैं या फिर कौन सा भी प्रयोग नुस्खा आप आजमाते हैं तो आपको आपके नज़दीक आयुर्वेदिक डॉक्टर जो है, आपके नज़दीक का आयुर्वेदिक डॉक्टर है, उसे संपर्क करके ही आपको ये सब लेना है। आपको एक महीना लेना है, दो महीना लेना है, कभी रुकना है, ये भी आपको समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे पेशेंट मैंने देखा हूँ कि ऐसे कुछ ना कुछ उनका प्रयोग चालू होता है और उसके वजह से उनको बाद में जाके कुछ ना कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हुए देखे जाते हैं। तो दोस्तों, मेरा आपको ये कहना है कि ऐसे कौन से भी प्रयोग जो है वो आप खुद के मन से नहीं करिए। आप जो भी डॉक्टर है उस उस सब्जेक्ट में तज्ञ डॉक्टर है, उनसे आप मिलिए और उनके सलाह के अनुसार करिए। अभी आप देखेंगे ना कि गोमूत्र जो है इसका वर्णन Ayurvedshastra में भी है। बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं, उसमें गोमूत्र इस्तेमाल किया जाता है। गोमूत्र हरितकी जैसी दवाई है, उसमें गोमूत्र है। उसके बाद बस्ती करके होता है, इनिमा होता है, उसमें हम लोग गोमूत्र यूज़ करते हैं। तो ऐसे गोमूत्र बहुत फ़ायदे की चीज़ है।
आप, आप आश्चर्य करेंगे कि कैंसर जैसी बीमारी में भी गोमूत्र प्रयुक्त होता है, थायराइड में गोमूत्र प्रयुक्त होता है, स्किन की डिजीजेस है अलग अलग प्रकार की, सोरियासिस जैसी डिजीजेस है, उसमें गोमूत्र यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद ल्यूकोडर्मा होता है, देखो सफ़ेद दाग आता है, उसमें गोमूत्र यूज़ होता है। पेट साफ नहीं होता है उसके लिए गोमूत्र होता है। Kidney disease, CKD, chronic kidney disease में भी गोमूत्र यूज़ किया जाता है। तो गोमूत्र के बहुत सारे फ़ायदे हैं। गोमूत्र बहुत ही अच्छी दवाई है। गोमूत्र कैसी है? गोमूत्र यह कफ दोष और मेद धातु को दूर करती है और शरीर में जो भी टॉक्सिन्स जमा होते हैं, सामता जो होती है शरीर की, वो कम करती है और शरीर की अग्नि बढ़ाती है, भूख बढ़ाती है, पचन शक्ति बढ़ाती है। तो इसके लिए गोमूत्र बहुत ही अच्छी दवाई है। लेकिन उसका एक बाजू यह है कि यह उष्ण है, बहुत ही उष्ण है और ये लवण रसात्मक है, ये तीक्ष्ण है और ये पित्तल है, शरीर में पित्त दोष को ये बढ़ाती है। तो इसके लिए आपको डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही गोमूत्र लेना चाहिए, सर्टन पीरियड के लिए गोमूत्र लेना चाहिए। आपकी प्रकृति कैसी है, समझो आपकी उष्ण प्रकृति है, पित्त प्रकृति है, तो आपको गोमूत्र नहीं लेना चाहिए। अगर आपको कहाँ से भी ब्लीडिंग हो रही है या फिर आपको पित्त के कोई बीमारी है, मुंह के छाले हुए हैं, तो आपको गोमूत्र नहीं लेना चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये आयुर्वेदिक डॉक्टर बरोबर से जजमेंट करते हैं और उसके बाद दवा लेनी है नहीं लेनी है उसको डिसाइड करते हैं। तो दोस्तों यही चीज़ मुझे आपको बतानी थी, इसीलिए मैंने ये केस जो है ये आपके सामने आ, मैंने रखी। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी वो हमें ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो ये वीडियो लाइक करिए, बहुत सारे लोगों तक ये वीडियो शेयर करिए जिससे कि ये इम्पोर्टेंट जानकारी बहुत सारे लोगों तक पहुंचे। दोस्तों अभी यहीं पर रुकता हूँ, आगे चलकर कुछ नया वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। तब तक धन्यवाद।